Hello friends, welcome to crazy GK trick. तो फ्रेंड्स, आज का ये वीडियो एक बार फिर से आप सभी के लिए काफी इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की सेकेंड लार्जेस्ट पोस्ट को यहां पर डिस्कस करने वाले हैं, जिनका नाम है vice president. Vice president friends पूरे कॉन्स्टिट्यूशन में एक ऐसी पोस्ट है जो कि दो तरह के कार्य करती है, एक उपराष्ट्रपति के रूप में और दूसरा राज्यसभा के सभापति के रूप में। तो आज हम उपराष्ट्रपति को बहुत ही डिटेल में समझने वाले हैं, एक एक फैक्ट और एक एक आर्टिकल को जानने वाले हैं, और साथ ही साथ एंड में हम इससे रिलेटेड एमसीक्यूज क्वेश्चन को भी यहां पर डिस्कस करेंगे। इसीलिए वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, पसंद आए तो लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। आइए जान लेते हैं उपराष्ट्रपति के बारे में। देखिए, ये भारतीय संविधान में दूसरा सबसे बड़ा संवैधानिक पद है। कुछ आर्टिकल्स में उपराष्ट्रपति को मेंशन किया गया है। सबसे पहले हम वो आर्टिकल्स जान लेते हैं। अगर कभी क्वेश्चन ऐसा आता है कि उपराष्ट्रपति का पद किस देश के संविधान से भारतीय संविधान में लिया गया है, तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, लेकिन सबसे ज्यादा पूछा जाने वाला क्वेश्चन है यूएसए के कॉन्स्टिट्यूशन से, संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान से उपराष्ट्रपति के पद को भारतीय संविधान में लिया गया है। उपराष्ट्रपति का पद भारतीय संविधान में article 63 में मेंशन किया गया है। संविधान का article 63 ये प्रावधान करता है कि भारत का एक उपराष्ट्रपति होगा जो कि राज्यसभा के पदेन सभापति के रूप में कार्य करेगा, और यह पदेन सभापति वाली बात संविधान के article 64 में मेंशन की गई है कि उपराष्ट्रपति राज्यसभा के पदेन सभापति होंगे। और ये जो वेतन है, उपराष्ट्रपति जो अपना वेतन है वो भी राज्यसभा के सभापति के रूप में ही लेने वाले हैं। याद रखिएगा, दो आर्टिकल सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। सबसे पहला article 63, भारत का एक उपराष्ट्रपति होगा। सेकंड article 64, उपराष्ट्रपति राज्यसभा के पदेन सभापति भी होंगे। तो इस तरह से ये दो तरह के कार्य करते हैं, भारत के उपराष्ट्रपति के रूप में और राज्यसभा के सभापति के रूप में। हालांकि उपराष्ट्रपति राज्यसभा के मेंबर नहीं है, एटलीस्ट संसद के किसी भी सदन के मेंबर नहीं है, फिर भी ये राज्यसभा के सभापति के रूप में कार्य करते हैं। तो कभी अगर क्वेश्चन एग्जाम में ऐसा पूछा जाता है कि कौन सी पोस्ट या किस सदन के अध्यक्ष उस सदन के सदस्य नहीं होते, तो याद रखिएगा राज्यसभा के सभापति, क्योंकि ये उपराष्ट्रपति के रूप में चुने जाते हैं। ओके, इसके बाद article 65 की बात करते हैं राष्ट्रपति से रिलेटेड, तो यहां पर कहा गया है कि राष्ट्रपति की अनुपस्थिति में उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति के रूप में कार्य करते हैं। अगर किसी भी इमरजेंसी सिचुएशन में प्रेसिडेंट की पोस्ट खाली हो जाती है, कोई भी इमरजेंसी सिचुएशन हो सकती, तो इसी कंडीशन में जब तक प्रेसिडेंट के चुनाव नहीं हो जाते नए, तब तक उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति के रूप में कार्य करते हैं। article 65 ये प्रावधान करते हैं। इसके बाद संविधान के article 66 की अगर हम बात करते हैं तो उपराष्ट्रपति के पद की निर्वाचन की प्रक्रिया की बात की गई है। निर्वाचक मंडल कौन होगा, निर्वाचन में कौन-कौन शामिल होंगे और इनके निर्वाचन की प्रोसीजर कैसी होगी, यह हमें संविधान के article 66 में देखने को मिलता है। इसके बाद संविधान के article 67 में पदावधि की बात की गई है कि उपराष्ट्रपति अपने पद पर कितने समय तक रहते हैं। तो बहुत ही सिंपल है, अगर कोई व्यक्ति उपराष्ट्रपति के पद पर चुन लिया जाता है तो वो सामान्यतः 5 वर्ष तक अपने पद पर रहता है। बीच में अगर वो पद छोड़ना चाहते हैं तो राष्ट्रपति को अपना इस्तीफा देकर पद छोड़ सकते हैं। हटाने की भी प्रोसीजर है, उसकी हम डिटेल में बात करेंगे आगे चलकर। तो article 67 में पदावधि की बात की गई है उपराष्ट्रपति के पद की। इसके बाद article 68, सॉरी, article 68 आता है और वो ये प्रावधान करता है कि राष्ट्रपति के पद की अवधि खत्म होने के बाद चुनाव आयोग या राष्ट्रीय निर्वाचन आयोग कितने समय में उपराष्ट्रपति के चुनाव करवा लेगा, या फिर इमरजेंसी में अगर उपराष्ट्रपति का पद खाली हो जाता है तो राष्ट्रीय निर्वाचन आयोग कितने समय अवधि में उपराष्ट्रपति का चुनाव करवा लेगा। यह प्रावधान हमें article 68 में देखने को मिलता है। इसके बाद article 69 की अगर हम बात करते हैं तो उपराष्ट्रपति के पद के शपथ की बात की गई है article 69 में। उपराष्ट्रपति को उनके पद की शपथ चुन लिए जाने के बाद राष्ट्रपति के समक्ष वो लेते हैं, तब राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति को उनके पद की शपथ दिलवाते हैं। तो शपथ का प्रावधान संविधान के article 69 में उल्लेखित है। इसीलिए संविधान की जो थर्ड शेड्यूल है, जो तीसरी अनुसूची है, उसमें उपराष्ट्रपति के शपथ की कोई बात नहीं की गई, क्योंकि उनके शपथ के बारे में पर्टिकुलर एक आर्टिकल में मेंशन किया गया है और वो आर्टिकल है article 69। इसके बाद एक आर्टिकल और आता है article 70, और article 70 ये प्रावधान करता है कि अगर राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति दोनों का पद खाली हो तो ऐसी कंडीशन में राष्ट्रपति का पद कौन संभालेगा। तो अगर उपराष्ट्रपति और राष्ट्रपति दोनों का पद खाली हो तो राष्ट्रपति का पद कौन संभाले, इस बारे में विधि बनाने का अधिकार संसद को है। लेकिन सामान्य परिस्थितियों में जो वर्तमान में जनरली होता है वो उसकी अगर हम बात करते हैं तो अगर राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति दोनों अपनी पोस्ट पे ना हो तो सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस या फिर यूं कहा जाए कि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया राष्ट्रपति के पद का निर्वहन करते हैं, आर्टिकल 70। इसके बाद आर्टिकल 71 की अगर हम बात करते हैं तो आर्टिकल 71 जो कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का है, इसमें यह बताया गया है कि अगर राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के पद से संबंधित कोई भी विवाद होता है तो अंतिम निर्णय सुप्रीम कोर्ट करेगा, आर्टिकल 71। तो ये कुछ ऐसे आर्टिकल है फ्रेंड्स जो कि वाइस प्रेसिडेंट से रिलेट करते हैं और नॉर्मली एग्जाम में पूछे जाते हैं। मैंने आपको यहां पर 8-9 बताए हैं, लेकिन नॉर्मली 3-4 ऐसे आर्टिकल हैं जो सबसे ज्यादा पूछे जाते हैं, तो आपको याद रखना चाहिए, सभी को याद रखना चाहिए क्योंकि क्वेश्चन कहीं से भी आ सकता है। आइए हम डिटेल पे आ जाते हैं। अब देखिए, उपराष्ट्रपति के पद की अगर हम बात करते हैं तो जैसा कि हमने बात की है कि यह भारत में देश का दूसरा सर्वोच्च संवैधानिक पद माना जाता है और इसे यूएसए के संविधान से भारतीय संविधान में लिया गया है उपराष्ट्रपति की पोस्ट को। इस पद का उल्लेख संविधान के आर्टिकल 63 में देखने को मिलता है कि भारत का एक उपराष्ट्रपति होगा, और आर्टिकल 64 यह प्रावधान करता है कि भारत का उपराष्ट्रपति ही राज्यसभा का पदेन सभापति होगा, पदेन सभापति के रूप में कार्य करता है। इसीलिए उपराष्ट्रपति अपने वेतन भी राज्यसभा के सभापति के रूप में ही लेते हैं। क्लियर? आई होप समझ में आया होगा। यहां पर जो बात मैंने आपको बताई थी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वो क्वेश्चन सबसे ज्यादा वहां से बनता है कि उपराष्ट्रपति राज्यसभा का सब सदस्य नहीं होता है। आपको ये याद रखना चाहिए, उपराष्ट्रपति राज्यसभा का सदस्य नहीं है, फिर भी वो राज्यसभा के सभापति के रूप में कार्य करता है। क्योंकि वो सदस्य नहीं है इसीलिए वह मतदान नहीं कर सकता। जब कोई भी बिल आता है तो मतदान करने का अधिकार नहीं है। लेकिन अगर किसी भी मुद्दे पर या किसी भी बिल पर राज्यसभा में मतदान इक्वल हो जाता है पक्ष और विपक्ष में, तो ऐसी कंडीशन में निर्णायक मत देने का अधिकार जरूर उपराष्ट्रपति को दिया जाता है। लेकिन सामान्य परिस्थितियों में उपराष्ट्रपति मतदान नहीं करते, ओके, क्योंकि वो राज्यसभा के मेंबर नहीं है। आपको ये चीज समझनी पड़ेगी। राज्यसभा के सभापति उपराष्ट्रपति होते हैं, वो ना संसद के किसी भी सदन के सदस्य नहीं। ये चीज आपको पता होना चाहिए। आगे आते हैं आर्टिकल 65 जिसकी अभी हमने बात की थी, राष्ट्रपति का पद आकस्मिक रूप से रिक्त होने पर उपराष्ट्रपति ही राष्ट्रपति के रूप में कार्य करते हैं। लेकिन याद रखिएगा, जब उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति के रूप में कार्य करते हैं तो ऐसी कंडीशन में वो राज्यसभा के सभापति के रूप में कार्य नहीं करते। तब राज्यसभा के सभापति के रूप में राज्यसभा के उपसभापति कार्य करते हैं।
अब जब उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति के रूप में कार्य करते हैं तो वो वेतन और भत्ते भी राष्ट्रपति के ही लेते हैं जब तक वो कार्यवाहक रूप से राष्ट्रपति का पद संभाल रहे हैं। ओके, याद रखिएगा। अब आती है बात कि ठीक है, पर उपराष्ट्रपति चुने जाने के लिए योग्यताएं क्या चाहिए? अगर किसी भी व्यक्ति को उपराष्ट्रपति बनना है तो उसके लिए क्या योग्यता चाहिए? तो राष्ट्रपति के निर्वाचन की रीति संविधान के article 66 में मेंशन है। इसी के सब क्लॉज 2 में इस बात का प्रावधान किया गया है कि राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति चुने जाने के लिए क्या योग्यता चाहिए। तो चार योग्यता यहां पर आपको समझनी पड़ेगी जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। सबसे पहली चीज, भारत का नागरिक होना चाहिए। कोई बाहर का व्यक्ति जिसके पास इंडियन सिटीजनशिप नहीं है वो भारत के उपराष्ट्रपति का चुनाव नहीं लड़ सकता। आपको यह बात याद रखनी चाहिए। अब यहां पर यह भी नहीं कहा गया कि उसे जन्म से नागरिक होना चाहिए, बस यह कहा गया कि जब वो नामांकन भरने जा रहा है एटलीस्ट तब उसको भारत का नागरिक होना चाहिए। तो इंडियन सिटीजनशिप का होना बहुत जरूरी अगर उपराष्ट्रपति का आपको चुनाव लड़ना है तो। 35 वर्ष की आयु पूरी कर चुका हो न्यूनतम, न्यूनतम 35 वर्ष का उसे होना चाहिए। एग्जाम में सबसे ज्यादा यही योग्यता पूछी जाती। थर्ड, राज्यसभा का सदस्य निर्वाचित होने की योग्यता रखता हो। कहीं नहीं कहा गया कि उसे राज्यसभा का सदस्य होना चाहिए, केवल यह कहा गया है कि उसके पास राज्यसभा का सदस्य निर्वाचित होने की योग्यता होनी चाहिए, तब ऐसा व्यक्ति उपराष्ट्रपति का चुनाव लड़ सकता है। लास्ट, किसी लाभ के पद पर ना हो, किसी भी प्रकार के लाभ के पद पर नहीं होना चाहिए। अगर है तो लाभ का पद छोड़ना पड़ेगा, उसके बाद ही उपराष्ट्रपति का चुनाव लड़ सकता है कोई व्यक्ति। तो ये चार योग्यताएं जो कि article 66 के सब क्लॉज 2 में दी गई। भारत का नागरिक हो, 35 वर्ष की आयु पूरी कर चुका हो, राज्यसभा का सदस्य निर्वाचित होने की योग्यता रखता हो और किसी भी लाभ के पद पर ना हो। ओके, यहां पर आपको योग्यता समझ में आ गई। यहां पर आपको यह पता होना चाहिए कि जो भी व्यक्ति उपराष्ट्रपति का पद धारण करेगा वो राज्यसभा का सभापति कहलाएगा और ऐसी कंडीशन में वो वेतन राज्यसभा के अध्यक्ष या सभापति के रूप में ही लेता है, राज्यसभा के सभापति के रूप में लेता है। उपराष्ट्रपति के वेतन की भारतीय संविधान में कोई बात नहीं की गई। एटलीस्ट संविधान की जो शेड्यूल सेकेंड है, जो अनुसूची 2 है, जिसमें वेतन भत्तों का उल्लेख किया गया है कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट के, उसमें भी राज्यसभा के सभापति के वेतन की ही बात की गई है, ना कि उपराष्ट्रपति के वेतन की बात की गई।
तो उपराष्ट्रपति अपना वेतन राज्यसभा के सभापति के रूप में लेते हैं, क्योंकि उपराष्ट्रपति के वेतन की संविधान में कोई बात नहीं की गई। अब उपराष्ट्रपति के निर्वाचन की हम बात करते हैं article 66 में। तो उपराष्ट्रपति का जो निर्वाचन है वो एकल संक्रमणी आनुपातिक मत पद्धति के आधार पर होता है, गुप्त मतदान के आधार पर होता है। राष्ट्रपति का इलेक्शन भी इसी तरह से होता है, एक प्रोसीजर है इलेक्शन की। किसी और वीडियो में मैं आपको इसके बारे में डिटेल में समझाऊंगा क्योंकि बहुत बड़ा टॉपिक है, तो पर्टिकुलर समझाऊंगा मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में या फिर किसी और वीडियो में। तो अभी तो आप केवल इतना याद रख लीजिए कि उपराष्ट्रपति का जो निर्वाचन है वो एकल संक्रमणी आनुपातिक मत पद्धति के आधार पर होता है। और इनके इलेक्शन में जो पार्टिसिपेट करते हैं, अगर उनकी बात करें तो इलेक्शन में पार्टिसिपेट करने वाले केवल दो सदन के लोग होते हैं, या यूं कहा जाए कि संसद के सभी सदस्य, संसद के सभी सदस्य वाइस प्रेसिडेंट के इलेक्शन में पार्टिसिपेट करते हैं। सभी सदस्य में सभी आ गए, चाहे वो इलेक्टेड मेंबर हो चाहे वो नॉमिनेटेड मेंबर, निर्वाचित और मनोनीत दोनों सदस्य किसके? केवल संसद के। राज्य विधानमंडल, विधानसभा, विधान परिषद, इनके मेंबर वाइस प्रेसिडेंट के इलेक्शन में पार्टिसिपेट नहीं करते। केवल संसद के सभी सदस्य, मतलब लोकसभा और राज्यसभा के जितने भी सदस्य, चाहे वो नॉमिनेटेड हो चाहे वो इलेक्टेड हो, सब भाग लेंगे, सब पार्टिसिपेट करेंगे उपराष्ट्रपति के चुनाव में। ओके, क्लियर हो जाता है। तो यहां पर जो पॉइंट है आपका, यहां पर इसको याद रखिएगा कि उपराष्ट्रपति के निर्वाचन में लोकसभा एवं राज्यसभा के मनोनीत सदस्य भी भाग लेते हैं। दोनों सदस्य इलेक्ट जो निर्वाचित होकर आए या इलेक्ट होकर आए वो तो पार्टिसिपेट करेंगे ही, मनोनीत सदस्य नॉमिनेट मेंबर भी पार्टिसिपेट करते हैं उपराष्ट्रपति के इलेक्शन। article 66 ये प्रावधान करता है। अप्रत्यक्ष मतदान के द्वारा इनका इलेक्शन होता है, इनडायरेक्ट इलेक्शन है, क्योंकि नागरिकों द्वारा डायरेक्ट वोट नहीं दिया जाता। किसके द्वारा दिया जाता है? संसद के सभी सदस्यों के द्वारा। क्लियर? आई होप समझ में आया होगा। अब बात आती है article 67 उपराष्ट्रपति का कार्यकाल। अगर उपराष्ट्रपति निर्वाचित होकर आ जाते हैं तो फिर उनका कार्यकाल 5 वर्ष का हो जाता है। 5 वर्ष तक उपराष्ट्रपति अपने पद पर बने रहेंगे। लेकिन अगर उसके पहले अपना पद छोड़ना हो तो, उसके पहले अगर आप खुद अपना पद छोड़ना चाहते हैं तो इस्तीफा राष्ट्रपति को दे दें, क्योंकि शपथ राष्ट्रपति के सामने ली थी तो अपना रिजाइन भी किसको देंगे? राष्ट्रपति को ही देने वाले। तो शपथ के बारे में भी हमको पता चल जाता है उपराष्ट्रपति की। article 69 अभी हमने बात की थी, उपराष्ट्रपति अपने पद की शपथ राष्ट्रपति के सामने लेते हैं।
राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति को उनके पद की शपथ दिलवाते हैं। याद रखना, अगर राष्ट्रपति अपना पद छोड़ देते हैं या अपने पद से इस्तीफा दे देते हैं तो उपराष्ट्रपति इसकी जानकारी इमीडिएटली सबसे पहले लोकसभा स्पीकर को देंगे। ध्यान रखना, किसको देंगे? लोकसभा अध्यक्ष को। अगर राष्ट्रपति अपना पद से रिजाइन कर देते हैं, हट जाते हैं, तो इमीडिएटली इसकी सूचना उपराष्ट्रपति लोकसभा अध्यक्ष को देते हैं। उपराष्ट्रपति को उनके पद की शपथ article 69 के तहत राष्ट्रपति दिलवाते हैं, और अगर उपराष्ट्रपति को अपना पद छोड़ना है तो वो अपना इस्तीफा भी राष्ट्रपति को सौंपकर अपना पद छोड़ सकते। तो यहां तो बात हो गई इस्तीफा देकर हटने की, कि इस्तीफा दे दिया हट गए। लेकिन अगर उपराष्ट्रपति को हटाना चाहे कोई तो फिर क्या प्रोसीजर है? तो यहां पर अगर उपराष्ट्रपति को उनके पद से हटाना है तो राज्यसभा में उनको हटाने का प्रस्ताव लाया जाएगा। यहां पर स्पेशली नोट करना कि अगर उपराष्ट्रपति को उनके पद से हटाना है तो जो बिल लाया जाएगा, जो विधेयक लाया जाएगा या जो प्रस्ताव लाया जाएगा वो हमेशा राज्यसभा में ही लाया जा सकता है, लोकसभा में नहीं लाया जा सकता। लोकसभा की बाद में अनुमति चाहिए वो अलग बात है, लेकिन प्रस्ताव राज्यसभा में ही आएगा। लेकिन ऐसा नहीं है कि उपराष्ट्रपति को इसकी जानकारी नहीं दी जाएगी। उपराष्ट्रपति को चौदह दिन पहले यह जानकारी दी जानी चाहिए कि आपको हटाने के लिए हम राज्यसभा में प्रस्ताव ला रहे, और उनको जानकारी देने के चौदह दिन के बाद ही राज्यसभा में प्रस्ताव लाया जा सकता है। अगर राज्यसभा में साधारण बहुमत से वो प्रस्ताव पास हो जाता है तो फिर लोकसभा की भी उस पर अनुमति चाहिए, मतलब लोकसभा में भी वो साधारण बहुमत से पास होना चाहिए। लाया हमेशा राज्यसभा में जाएगा। दोनों सदनों में जैसे ही साधारण बहुमत से वो पास हो जाता है, उपराष्ट्रपति को उनके पद से हटा दिया जाएगा। यह हटाने की प्रोसीजर है। महाभियोग जैसी किसी प्रोसीजर की यहां पर कोई बात नहीं, सिंपल प्रोसीजर है। दोनों सदनों में लाया राज्यसभा में जाएगा, उसके बाद दोनों सदनों में सिंपल मेजोरिटी से सब बिल प्रस्ताव पास कर दो कि उपराष्ट्रपति को हटाना है, तो उपराष्ट्रपति को उनके पद से हटाया जा सकता है। आर्टिकल 70 की हमने बात की थी। अगर राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति दोनों ही अनुपस्थित रहें, दोनों ही अपने पद पर ना रहें, तो ऐसी कंडीशन में राष्ट्रपति के पद का निर्वहन कौन करेगा? विधि बनाने की शक्ति इंडियन पार्लियामेंट को दी गई है, भारतीय संसद को दी गई।
भारत की संसद विधि बना सकती है, लेकिन जो विधि है अभी तक चल रही है, अगर राष्ट्रपति अपने पद पर ना हो तो उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति के कार्यवाहक पद को संभालते। अगर दोनों अपने पद पर ना हो एक साथ तो भारत के चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया मतलब सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश राष्ट्रपति के पद का निर्वहन करते। अगर चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया भी अपने पद पर ना रहे तो सुप्रीम कोर्ट का जो भी वरिष्ठ न्यायाधीश होगा, जो भी सीनियर न्यायाधीश होगा, सीनियर जज होगा, वो राष्ट्रपति के कार्यवाहक पद का निर्वहन करेगा। ओके, तो आर्टिकल 70 ये प्रावधान करता है। क्लियर? इसके बाद आर्टिकल 71 जिसकी हमने बात की थी, अगर राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के निर्वाचन से संबंधित कोई भी विवाद होता है, कोई भी विवाद होता है तो अंतिम निर्णय सर्वोच्च न्यायालय का होगा, सर्वोच्च न्यायालय निर्णय कर सकता है। कुछ भी प्रॉब्लम आ जाए, चुन लिया गया है राष्ट्रपति या उपराष्ट्रपति को, लेकिन उसके बाद पता चलता है कि एज में कुछ मिसिंग था, एज कम ज्यादा थी या फिर किसी और गलती के कारण गलती से चुन लिया गया है, तो अंतिम जो निर्णय होगा उसके बाद उनके पद से संबंधित विवाद का, निर्वाचन से संबंधित विवाद का, उसका निर्णय सुप्रीम कोर्ट के द्वारा किया जाएगा। ओके, समझ में आया? अब उपराष्ट्रपति के निर्वाचन से संबंधित एक महत्वपूर्ण तथ्य को आप यहां पर जान लो कि अगर उपराष्ट्रपति के पद के लिए कोई भी चुनाव लड़ना चाहता है, नामांकन, नामांकन पत्र भरना चाहता है, तो ऐसी कंडीशन में उसको 20 प्रस्तावक और 20 अनुमोदक, मतलब टोटल 40 व्यक्तियों की आवश्यकता होगी। 20 प्रपोजर और 20 सेकेंडर्स, 40 लोग टोटल चाहिए, 40 मतदाता चाहिए जो कि उनके फेवर में साइन कर सके। प्रस्तावक 20 चाहिए और अनुमोदक भी 20 चाहिए। और इसके अलावा नामांकन पत्र के साथ 15,000 रुपए की जमानत राशि जमा करवानी पड़ेगी अगर किसी को भी उपराष्ट्रपति का चुनाव लड़ना है तो। राष्ट्रपति के केस में प्रस्तावक और अनुमोदक की संख्या 50-50 हो जाती है, 50-50 मतलब टोटल 100 मेंबर हो जाते हैं राष्ट्रपति के नामांकन के लिए। और जमानत राशि प्रेसिडेंट में भी 15,000 रुपए की रहती है, आपको ये चीज याद रखना चाहिए। तो उपराष्ट्रपति का नामांकन भरना है तो 20 प्रस्तावक और 20 अनुमोदक, टोटल 40 लोग का होना जरूरी। और जमानत राशि कितनी होना चाहिए? 15,000 रुपए। क्लियर? उपराष्ट्रपति पुनः निर्वाचन का पात्र होता है। कोई भी व्यक्ति अगर एक बार उपराष्ट्रपति बन चुका है, इसका मतलब ये नहीं है कि वो आगे चलकर वापस चुनाव नहीं लड़ सकता। वो जितनी बार चाहे चुनाव लड़ सकता है। एक से ज्यादा बार भी भारत में उपराष्ट्रपति के पद पर लोग रहे हैं, जैसे हामिद अंसारी 10 साल भारत के उपराष्ट्रपति रहे हैं।
है ना। तो एक उपराष्ट्रपति पुनः निर्वाचन होने का पात्र होता है, आपको ये चीज याद रखनी चाहिए। आई होप उपराष्ट्रपति से रिलेटेड जितने भी फैक्ट, जितने भी डिटेल मैंने आपको यहां पर बताई, आपको समझ में आ गई होगी। अब अगर आपको ये डिटेल समझ में आ गई है तो क्वेश्चन आपके बहुत ही इजीली आप सॉल्व कर, कर लोगे। अगर क्वेश्चन पर चलने से पहले मैं आपको एक छोटा सा अपडेट देता हूं, इसको आप याद रखिएगा। देखिए, Crazy GkTrick की लाइव एप्लीकेशन पर आपके लिए लाइव क्लासेस अवेलेबल है। अगर आप मेरी polity की लाइव क्लास ज्वाइन करना चाहते हैं तो प्ले स्टोर से जाकर आप Crazy GkTrick की एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिए। वहां पर आपके लिए मेरी polity की लाइव क्लासेस के लिए ऑप्शन अवेलेबल है। सात तारीख से मेरी polity की लाइव क्लासेस शुरू हो रही है, तो आप वहां पर ज्वाइन कर सकते हैं। ओके, चलिए क्वेश्चन पर आ जाते हैं। क्वेश्चन देख लेते हैं कि उपराष्ट्रपति से हमें कैसे क्वेश्चन एग्जाम में देखने को मिल सकते हैं। तो देखिए, उपराष्ट्रपति के निर्वाचन नामांकन के लिए प्रस्तावक और अनुमोदक मिलाकर कितने व्यक्ति होना चाहिए? उपराष्ट्रपति का अगर चुनाव लड़ना है तो कितने प्रस्तावक और अनुमोदक होना चाहिए? टोटल फोर्टी होना चाहिए। आंसर भी यहां पर सही हो जाएगा। और जमानत राशि पूछी जाती तो जमानत राशि कितनी होनी चाहिए? पंद्रह हजार, है ना। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं, भारत के किस उपराष्ट्रपति की पद पर रहते हुए मृत्यु हुई थी? तो भारत के ऐसे उपराष्ट्रपति जिनकी पद पर रहते हुए मृत्यु हुई है, कृष्णकांत। 1997 में ये भारत के दसवें उपराष्ट्रपति वाइस प्रेसिडेंट बने थे। 2002 में इनकी पद पर रहते हुए मृत्यु हो गई थी। कौन है ये? कृष्णकांत। Answer D. Clear. इसके बाद देखिए, निम्नलिखित में से कौन सदन का सदस्य नहीं होता? सिंपल है, लगा लोगे, बता दोगे। लोकसभा अध्यक्ष, राज्यसभा का सभापति, विधानसभा अध्यक्ष या प्रधानमंत्री? इजी, राज्यसभा का सभापति सदन का सदस्य नहीं होता, ठीक है ना। आंसर बी यहां पर सही हो जाएगा। आगे देखिए, उपराष्ट्रपति चुने जाने के लिए निम्नलिखित में से किस योग्यता का होना आवश्यक नहीं है? उपराष्ट्रपति चुने जाने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी योग्यता नहीं होनी चाहिए या कौन सी योग्यता की जरूरत नहीं है, यह पूछा गया है। तो आइए देख लेते हैं। देखिए, तीस वर्ष की आयु पूरी कर चुका हो, पैंतीस वर्ष की आयु पूरी कर चुका हो, तो यही हमारा आंसर हमको यहीं पे मिल जाएगा। अगर किसी को वाइस प्रेसिडेंट का इलेक्शन लड़ना है तो पैंतीस वर्ष की आयु न्यूनतम पूरी कर लेनी चाहिए। आंसर ए हो जाएगा, ये करेक्ट नहीं है। और भी ऑप्शन देख लेते हैं। भारत का नागरिक हो, बिल्कुल होना चाहिए। राज्यसभा सदस्य निर्वाचित होने की योग्यता रखता हो, बिल्कुल सही। किसी लाभ के पद पर ना हो, यह भी बिल्कुल सही है वाइस प्रेसिडेंट का इलेक्शन लड़ने के लिए। आंसर ए यहां पर सही हो जाएगा। इसके बाद देखिए, उपराष्ट्रपति का पद भारतीय संविधान में किस देश के संविधान से लिया गया है? तो किस देश के संविधान से अडॉप्ट किया गया है? सीधी सी बात है, सिंपल सा क्वेश्चन था, यूएसए के संविधान से। राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति की पोस्ट, राष्ट्रपति पर महाभियोग की प्रक्रिया, ये यूएसए के कॉन्स्टिट्यूशन से ही इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में ली गई है ना। सोवियत संघ के संविधान से हमने मौलिक कर्तव्यों को ऐड किया है, दक्षिण अफ्रीका के संविधान से हमने संविधान संशोधन लिया है, ऑस्ट्रेलिया के संविधान से हमने सामान्यतः समवर्ती सूची को लिया है, है ना। तो यहां पर उपराष्ट्रपति की पोस्ट को यूएसए के कॉन्स्टिट्यूशन से अडॉप्ट किया गया है। इसके बाद देखिए, भारत के उपराष्ट्रपति पर महाभियोग सॉरी अभियोग किसके द्वारा लगाया जा सकता है? क्योंकि महाभियोग की कोई प्रोसीजर नहीं होती उपराष्ट्रपति के लिए, तो अभियोग मतलब हटाए जाने की प्रोसीजर। तो भारत के उपराष्ट्रपति को अगर हटाना है, अभियोग लाना है उनके खिलाफ, तो कहां आएगा? हमेशा राज्यसभा में। तो राज्यसभा द्वारा लगाया जा सकता है या राज्यसभा के द्वारा लाया जा सकता है। आंसर ए हो जाएगा। इसके बाद देखिए, वर्तमान में भारत के उपराष्ट्रपति कौन हैं? करंट का क्वेश्चन है, सिंपल सा है। कौन है? जगदीप धनखड़ है वैसे इनका नाम, जगदीप धनखड़, जो पहले पश्चिम बंगाल के राज्यपाल भी थे, वर्तमान में ये भारत के उपराष्ट्रपति है, चौदहवें उपराष्ट्रपति है, फोर्टीन्थ है ना। आंसर सी हो जाएगा। इसके बाद देखिए, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में उपराष्ट्रपति के पद का उल्लेख किया गया है? कौन सा था उपराष्ट्रपति का सबसे पहला आर्टिकल जो हमने पढ़ा है? article 63, आंसर बी हो जाएगा, है ना। इसके बाद देखिए, संविधान के article 66 के तहत कौन उपराष्ट्रपति के चुनाव में भाग नहीं लेता? उपराष्ट्रपति यही है ना, उपराष्ट्रपति के चुनाव में भाग नहीं लेता। कौन नहीं लेता? लोकसभा के सदस्य लेते हैं, बिल्कुल लेते हैं। राज्यसभा के निर्वाचित सदस्य, निर्वाचित हो मनोनीत हो, संसद के किसी भी सदन के सब पार्टिसिपेट करेंगे, तो यह भी बिल्कुल सही है। विधानसभा सदस्य, विधानसभा, विधान परिषद, विधानमंडल के सदस्य उपराष्ट्रपति के इलेक्शन में पार्टिसिपेट नहीं करते। तो यही पूछा गया है कि कौन नहीं करता, तो विधानसभा सदस्य नहीं करेंगे। राज्यसभा के मनोनीत सदस्य भी उपराष्ट्रपति के इलेक्शन में पार्टिसिपेट करते हैं। ओके, आगे आते हैं। उपराष्ट्रपति को उनके पद की शपथ कौन दिलवाता है? तो उपराष्ट्रपति को उनके पद की शपथ की बात करते तो वो हमेशा राष्ट्रपति ही दिलवाते हैं, प्रेसिडेंट ही दिलवाते हैं। और अगर उन्हें अपना पद छोड़ना है तो अपना रिजाइन भी प्रेसिडेंट को ही देंगे, वाइस प्रेसिडेंट, है ना। आंसर राष्ट्रपति। इसके बाद देखते देखते हैं, चॉइस दी गई है, निम्नलिखित में से सही को सुमेलित कीजिए, जोड़ी मिलाने के लिए कहा गया है। सबसे पहला देखिए, उपराष्ट्रपति के पद की अवधि।
तो उपराष्ट्रपति के पद की अगर हम अवधि की बात करें तो उपराष्ट्रपति के पद की अवधि आर्टिकल 67 में मेंशन है, तो ए का हो जाएगा फोर, है ना। सत्र सत्रावसान और विघटन की शक्ति किसकी? संसद, लोकसभा, राज्यसभा की, है ना। सत्र सत्रावसान और विघटन की शक्ति आर्टिकल 85 में उल्लेखित है, बी का हो जाएगा वन। क्लियर। भारत के महान्यायवादी अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया की जो पोस्ट है वो आर्टिकल 76 में मेंशन है, तो सी का हो जाएगा टू। फिर संसद के सदनों की अवधि, अवधि की बात करें आर्टिकल 83, तो डी का हो जाएगा थ्री। ये सीक्वेंस देख लीजिए कहां पर आ रहा है हमारा, ए का फोर, बी का वन, सी का टू और डी का थ्री, तो हमारा यहां पर आंसर हो जाएगा आंसर सी, है ना। ठीक है। राष्ट्रपति के इस्तीफे की सूचना उपराष्ट्रपति किसे देते हैं? तो अगर प्रेसिडेंट अपना पद से इस्तीफा दे देते हैं तो वाइस प्रेसिडेंट इमीडिएटली इसकी सूचना लोकसभा अध्यक्ष को देते हैं या लोकसभा अध्यक्ष को प्रेषित करते हैं। ठीक है, चलिए इसके बाद सबसे लास्ट क्वेश्चन है आज का हमारा, सही सुमेलित कीजिए। देख लेते हैं एक और बार। उपराष्ट्रपति की पदावधि, अभी हमने इसी की बात की थी, ये रिपीट तो नहीं हुआ ना, नहीं है। आर्टिकल 67 है ना, ए का हो जाएगा फोर। फिर देखते हैं उपराष्ट्रपति का चुनाव, उपराष्ट्रपति के चुनाव की बात करते हैं, निर्वाचन की बात करते हैं, आर्टिकल 66, बी का हो जाएगा थ्री। उपराष्ट्रपति की शपथ, वाइस प्रेसिडेंट की शपथ या ओथ, आर्टिकल 69 में, सी का हो जाएगा टू। और आकस्मिकताओं में राष्ट्रपति के कार्यों का निर्वहन आर्टिकल 70 है ना, तो डी का हो जाएगा यहां पर वन। फोर थ्री टू वन, ये सीक्वेंस कहां दी गई है? ये सीक्वेंस दी गई है सी ऑप्शन में, तो हमारा आंसर हो जाएगा आंसर सी। ओके, तो ये उपराष्ट्रपति से रिलेटेड ऐसे क्वेश्चन थे जो कि हमें अक्सर एग्जाम में देखने को मिलते हैं और बार-बार रिपीट भी होते हैं, काफी इंपॉर्टेंट। आई होप आपको उपराष्ट्रपति से रिलेटेड मैंने जितने भी फैक्ट बताए, जितना भी थ्योरी पोर्शन बताया, वो आपको इजीली समझ में आ गया होगा और क्वेश्चन भी आपके बहुत ही इजीली सॉल्व हो गए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फिर मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में, बने रहिए हमारे साथ। जय हिंद, जय भारत।